1947 के बाद आज पहली बार ऐसे दुर्भाग्यपून दुरिश्च देखने को मिल रहे हैं और भारत के कोने कोने में देखे जा रहे हैं जहां लाखों की तादाद में गरीब प्रवासी मजदूरों का पलायन हो रहा है इस प्रकार का माइग्रेशन इस तर का पलायन आज से पहले शायद 1947 जब देश का विभाजन हुआ था उस समय दिखा गया होगा उस समय भी काफी लोग अपनी धन संपत्ती अपना रोजगार अपना घर अपने करीब लोगों अपने रिष्टदारों से हाथ दो बैटे थे और आज भी कुछ इसी प्रकार से दिरिश्य देश के कोने कोने में नजर आ रहे हैं जहां लाखों प्रवासी अपने घर की और प्रस्थान कर रहे हैं अपने मूल राज्य की तरफ जाने का प्रयास कर रहे हैं और मैं बड़े स्पश सब्दों में कहना चाहूंगा कि जिस बरबरता का सामना गरीब मजदूर कर रहे हैं जो दुर्गती विचारे प्रवासी मजदूरों की आज हो रही है जो मानव अधि जनता पार्टी पूर्टह जिम्मेदार है आज भारती जनता पार्टी ने कई बड़े बड़े अमीर लोगों को जो विदेशों में थे उनको भारत देश वापिस लाने के लिए आलिशान जहाज भीजे उनको आलिशान जहाज हिंदुस्तान से रवाना करकर सही सलामत अप बड़े बड़े उद्योक पतियों को अपने निजी एरक्राफ लाने का प्राइवेट चार्टेट प्लेन करके उन्हें सही सलामत हिंदुस्तान लाने का प्रबंध भारती जन्ता पार्टी की सरकार ने किया अच्छी बात है किया लेकिन उन गरीब मजदूरों के लिए कोई प्राबधान नहीं किया उन गरीब मजदूरों प्रवासी मजदूरों के बारे में नहीं सोचा ये जो गरीब मजदूर हैं ये जो प्रवासी श्रमिक हैं जो दो वक्त की रोटी कमाने के लिए अपने मूल राज्य से अपने गाउं से शेहरों में आते हैं ये हमारे देश क असली builders है निर्माता है आज यही प्रवासी मजदूर है जो देश के कोने कोने में जाकर अपना खून पसीना एक करकर इस भारत की नीव रखते हैं हमारे देश को बनाखते हैं देश को खड़ा करते हैं और आज उनकी जो दुरगती भारती जन्ता पार्टी कर रही है वो वास्तव में बेहत दुरभाग्यपून है आज बड़े सपश सब्दों में चार सवाल भारती जन्ता पार्टी से हम नहीं, आम आदमी पार्टी नहीं वो प्रवासी मजदूर, वो श्रमिक आज भारती जनता पार्टी से चार सवाल पूछना चाते हैं आज मज़्दूर बेचायन है, परिशान है, अपने घर लोटना चाते हैं उनकी आजीवी का, उनकी आमदनी, उनकी अर्निंग कापैसिटी पर एक प्रकार का पूर्ण बेराम लग गया है और वो बेचायने अपने गाउं जाना चाते हैं, अपने परिवार वालों के पास जाना चाते हैं वो आज भारती जनता पार्टी से चार सवाल पूछना चाते हैं वो औरत जो पिछले तीन दिनों से लगातार चलती जा रही है, चलती जा रही है उसके पाव में होई च्छाले आज भारतिय जनता पाटी से पूछते हैं कि क्या हम मानव नहीं है आज वो व्यक्ति जो बीत साथ दिनों में 325 किलो मीटर चल चुका है अपने मूल राज्य की ओर चला जा रहा है अपने 6 साल के बेटे को अपने कंधे पे बिठाए उसके ठके होए कंधे आज भारतिय जनता पाटी से पूछते हैं कि क्या हम इस देश के नागरिक नहीं हैं आज वो 6 साल का बच्चा जो चल चल के चल चल के ठक गया और अपनी मा के सूटकेस पर सो गया उसकी आख लग गई वो 6 साल का बच्चा जो ठक तूटकर अपनी मा के गिसठते सूटकेस पर सो गया आज उस 6 साल के बच्चे की नींद से भरी आँखें भारतिय जनता पाटी से पूछती हैं कि मेरा अपराद क्या है आज वो श्रमिक जो मानगरों में आया था अपने रोजगार के लिए आज जब वो श्रमिक हजारों किलोमीटर का सफर तै करने के उसका इस धूप में चल-चल कर गला सूख गया है उस श्रमिक का सूखावा गला आज भारतिय जनता पाटी से पूछता है कि क्या इस देश में गरीब की जान के कोई माईन ही नहीं ये चार सवाल सीधे तोर पे कोई राजनेतिक दल नहीं कोई राजनेतिक दल का प्रवक्ता नहीं बलकि वो गरीब मजदूर वो प्रवासी श्रमिक जो आज अपने मूल राज्य जाना चाहते हैं या सफर तै कर रहे हैं उनकी दिल की आवाज है ये उनके सवाल है ये हमारे सवाल नहीं है क्या इस देश में आज अमीर की जान की कीमत है गरीब की जान की कोई कीमत नहीं है क्या भारती जनता पार्टी केवल अमीरों के लिए काम करेगी क्या भारती जनता पार्टी आलीशान जहाज केवल अमीरों को हिंदुस्तान सही सलामत लाने के लिए लगाएगी क्या भारती जंता पार्टी बसें, बड़ी बड़ी गाडिया, बड़ी ट्रेन, यहां तक की जहाज उन गरीब मजदूरों के लिए नहीं लगा सकती। क्या ये मजदूर हमारे देश का हिस्ता ही नहीं है आज क्या इन मजदूरों का हमारे देश के निर्मान में कोई योगदान ही नहीं है आज बीते कुछ दिनों में जो दृष्य हम सब ने देखे हैं पूरे देश ने देखे हैं वो दृष्ष बारतिय जन्ता पार्टी की गरीब विरोधी मानसिक्ता का दृष्ष है, जो आज पूरी तरीके से देश के सामने है, मैं चाहूँगा कि भारतिय जन्ता पार्टी इन चार सवालों का, उस औरत का, जो लगातार चलती जा रही है, कई किलोमेटर चलने के बाद उसके पाउं के छाले भारतिय जन्ता पार्टी से ये सवाल पूछते हैं, वो आदमी जो छे दिनों से चला जा रहा है, अपने बच्चे को कंदे पे बिढ़ाए, उसके ठकेवे कंदे भारतिय जन्ता पार्टी से ये सवाल पूछते हैं, वो बच्चा जो ठक के, तूट के चूरो कर अपनी मा के घिसटते हुए सूटकेस पे सो गया वो बच्चा आज भारतिय जनता पाटी से सवाल पूछता है और वो श्रमिक जो कई दिनों से चले जा रहा है इस गर्मी में उसका सूखा वा गला आज भारतिय जनता पाटी से ये सवाल पूछता है मैं उमीद करता हूँ कि भारतिय जनता पाटी कम से कम कुछ दिनों के लिए जूट मूठी सही अपनी गरीब विरोधी मानसिक्ता को परे करके इन सवालों का जवाब देगी और विचारे गरीब मजदूरों के लिए श्रमिकों के लिए कुछ कदम उठाएगी